क्लास 11 के विद्यार्थियों जैसा कि पिछले दिनों कि पिछले कुछ दिनों पहले इंग्लीज ग्रामर से आप लोग के लिए वीडियो भेजी गई थी जिसमें चेप्टर सेकेंट जो दूसरा चेप्टर है इसका नाम है से दूसार उसक के पिछ बनाकर बेजा था बीच में काफी अंतर हो गया आज फिर मैं इंगलिस ग्रामर से उसी चैप्टर से एक वीडियो बना के भीज रहा हूँ जिसमें दो या दो सद एक सिंपल सिंटेंस को कम्बाइन करके एक सिंपल सिंटेंस बनाने की विदी बताए गई है वो विदी है यूजिंग प्रिपोजीशन विद ए नाउन और जीरण यूजिंग प्रिपोजीशन विद ए नाउन और जीरण नाउन अत्वा जीरण जीरण जो होता है वो नाउन का कारिकरता है संज्या का कारिकरता है जीरण बनता कैसे है जीरंड वर्ब की फर्स्ट फार्म में आई एंजी जोड़ करके जब लिखते हैं तो वही वर्ब का फर्स्ट फार्म इसे आई एंजी लगा होता है वह जीरंड का काम करता है अब जीरंड का काम करेगा सब्जेक्ट का काम करता है वह नाउन का काम करता है जीरण जैसे इंफिनिटीव है इंफिनिटीव में क्या होता है वर्प के फर्स फार्ट से पहले टू का प्रियू कर देते हैं तो वह इंफिनिटी बनता है हिंदी में उसका अर्थ ना ने नी में निकलता है उसी तरह से इंफिनिटी की भाद जीरण भी जब लिखा जाता है ह तो उसका हिंदी में अर्थ निकलता है ना ने नी में निकलता है जब हिंदी के वर्व क्रिया में ना ने नी लगा होता है तो उसी हिंदी क्रिया को इंग्लीस में जब लिखेंगे तो वर्व के फर्स फार्व में पहले तू लगा करें इंप्निटी के रूप में लिखते हैं यूजिंग प्रीपोजीशन विद एनाउ और जीरन तो ये आपको एक्जामपल बिता जा रहा है एक्जामपल के अधार पर आपको समझगे आ जाएगा एक रूल है नाउन की भात ही जीरन से पहले प्रीपोजीशन का यूज वाक्तियों को जुड़ने में या कंबाइन करने जीरन अब भी वर्ब के फ्कार में आयं-ज लगाने से जीरन बनता है नाउन क्या होता है नाउन के बारे में प्ता है जब कौको इसी वस्तूश्थान या जाट्रेक्त के नाम को नाउन कहते है नाउन इस देनिप परसंड, प्लेश और ठिंग्निस में होता है आप पूजीजिशन विद्न आर्ट जीरण से पहले प्रिपो जीशन या नहों से पहले प्रिफिसन का पर्यूग करके दो आज्म को यह तीन वाध्म पो जोड औरकर एक सिंपल संथेंस बनाएजाएगा यहां एक्जामपle कि रूप में है पहला सेपरेट में सेपरेट के मतला अलागला दो सिंक्पल सेंटेश आपको दी रहे हैं आप यात्रा स्वाप्त हुई दा मून रोज आफ्टर हर जर्मी वाज ओहर उसकी आत्रा स्वाप्ती तत्पश्चार दा मून रोज क्या हुआ है संद्रमा निकला यह जर्व फास्ट ही एवाइं सेके निजांपल है यह जर्व फास्ट ड्राइब कर सिंग फार ड्रोब होता है वहां तेज चलाया वह एक आग्वी को धक्का देदिया वह तेज चलाया और धक्का भी अद्धोरों कर किया है इसको विसाइट से कम्बाइंड करेंगे प्रिप सब्सक्राइब आइब ड्राइब करेंगे यह जिए तो जीरल पन गया जिनर से पहले प्रिप फिसाइड्स होता है विसाइडस ट्राइब मेंग पे चलाने प्रिक्षा अधिक ही ही टेवेगाएं को एक आदमी को बारदिया तीसरा एक्जाम्पल है हर्मदर मेट वेट आयर एक्सिडेंट उसकी मां के दुरुगटना हुई सी हार्ड दा न्यूज वहाँ खबर सुनी सी रस्ट टू दा हॉस्पीटल वहाँ स्पीटल के तरफ दौड़ी अब यहां पर क्या है यह सी हार्ड दा न्यूज इसको फर्ट फार में लाएंगे और उसमें आज लगाएंगे और तरी पूजिसर लगाएं आन आन हीरिंग दा न्यूज आफ हर मदर्स एक्सिडेंट अपनी मा के दुरुधटना की खबर सुनने पर सुनने पर सी रस्ट टू दा हास्पीटल वह हास्पीटल या अस्पताल के तरह घश्ट की दौड़ी या भागी इस तरह से तेन एक्जामपल दे गाए है पहले एक्जामपल में आफ्टर प्रिपोजिशन है और उसके बाद हर जर्मी ये नाउन है तो नाउन से पहले आफ्टर प्रिपोजिशन का प्रयोग किया गया है सेकर एक्जामपल में ड्राइविंग जीरंड है जीरंड से पहले कि साइब करिया किया गया है तीसरी इंद आपकर दोग खार तंबर सब्सक्राइब कि एक बास से 6 साफनेल सब्सक्राइब तरह से 50 एक्यदी अच्छे करें करें यूब डिक्राइब बिंद्टन आर्ग करिंद्हांप लाइब और इस वीडियों को पड़के एक्जाम्पल के अधार पर एक इस्रसाज में सेंड़ करूंगा जिसको आप अपनी नोट बुप पर सावधार पुरुवात के मांदारी सिध्यान से लिख कर पूरा किजिएगा अगला एक्जाम्पल है इस सेखेंड चैप्टर से हैं आपकी ग्रामर इंगलिस के सिर्फंटर आप बुक कर लिए और बुक में आप देखेंगे ग्रामर में यह चैप्टर आपको मिलेगा उसमें त्रह त्रह कि विभिया दी गई है उसको ध्यान की बख पढ़िए वीडियो को पढ़िए समझे तब जाता कि आप किस्ट दी कम्प्रीट दी जाएगी और इसाप्ल में तारा हो कि अगर को ते जो रवास कि अगर वास एफ फेट कोईट दूश्रा वाक है कि वास एफ फेंटर तूर वास कोच दूश्रा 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 वाक है जो नहीं है दूश्रा बाले जाएगा अड़ा दूश्रा कि अंगल आर शडर सी कि अंगर शड़ है कि अ घर नर रून से घंगर शचा में ते जार हुआ है बसाईड़ ए उजक दो आया हुआ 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 जैस और जैस ग्रेट वे वे लेत कि ग्रेट पोएट महान कभी ना उन गाएगा इसके पहले भी साइट जिरंट ये पोजिशन का अप्रियों किया गया है कामरा ने लिए किसा पर ट्रेगों कर दीजिए कि मिस्टिक है गुट है गुट पेंट है यानी जे बिसाइड से ग्रेट पोएट एक महान कभी कि अत्रिक्त ट्रेगोर वाजे गुट पेंटर ट्रेगोर एक अच्छे पेंटर थे चित्रकार थे इस तरह से एक्जांपल आपको आगया है इस एक्जांपल के अधार पर एक इस्टरसाइज भिजी जाएगी और उसको आप ध्यान से पढ़िएगा इस्टरसाइज को नोटबूक पर त्यार किजिएगा आज बस तरही रहेगा कल जो है यूजिंग अडजेक्टिव अडजेक्टिव फ्रेज एंड कर्योक से दो या दो सरी सिंपल सिंटेंस को जोड़कर एक सिंपल सिंटेंस बनाने की मेथड मैं कल बताऊंगा आज बस तरही रहेगा हले बाल